ओम सूर्य देवाय नमः। swagat hai aap sabhi ka mere HSBHARWDAJ YouTube channel par. मकर संक्रांति बड़ी संक्रांति, लेकिन इस दिन आपको कुछ कार्य भूल करके भी नहीं करने चाहिए। इस वीडियो के माध्यम से तीन ऐसे कार्य मैं आपको बताऊंगा, अगर आप यह कार्य करेंगे तो आपको बहुत बड़ी परेशानी सहन करनी पड़ सकती है। मकर संक्रांति पर देव पूजन, पितृ पूजन का विशेष महत्व है। मकर संक्रांति पर जो भी हम पूजा पाठ करते हैं उसका अक्षय फल प्राप्त होता है। मकर संक्रांति वाले दिन भगवान सूर्यदेव को अर्घ देते हैं। मकर संक्रांति पर भगवान विष्णु की पूजा की जाती है। मकर संक्रांति पर पितरों के नाम से दान दिया जाता है और मकर संक्रांति पर गंगा स्नान का भी बड़ा महत्व है। मकर संक्रांति पर हम जो भी दान पुण्य करें, गौ माता की पूजा करें, हर मनोकामना हमारी पूरी होती है। लेकिन तीन ऐसे कार्य हैं जो आपको नहीं करने चाहिए। अगर आप यह तीन कार्य करते हैं तो आपको काफी परेशानी उठानी पड़ सकती है। मकर संक्रांति वाले दिन बिल्कुल घर में पवित्रता रखें। नंबर एक, मकर संक्रांति वाले दिन भूल करके भी मैथुन कर्म नहीं करना चाहिए, यानी मकर संक्रांति पर ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। नंबर दो, मकर संक्रांति पर आप किसी का अपमान ना करें। इस बात का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है कि मकर संक्रांति पर भूल से भी किसी का अपमान नहीं करना चाहिए। जो व्यक्ति मकर संक्रांति पर बुजुर्गों का, ब्राह्मण का अपमान करते हैं, उनको काफी परेशानियां सहनी पड़ती हैं, क्योंकि पितृदोष के निवारण के लिए हम मकर संक्रांति पर पूजा करते हैं और हो सकता है अगर आप ये अपमान करें तो पितृदोष ज्यादा लग जाए, इसलिए यह कार्य नहीं करने चाहिए। इन चीजों का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। मकर संक्रांति पर हम गौ माता की पूजा करते हैं, बुजुर्गों का सम्मान करते हैं, उनका अपमान नहीं करना चाहिए। ब्राह्मण, वेद, गौ माता, देवता के प्रति आपको गलत शब्द का उच्चारण नहीं करना चाहिए। नंबर तीन, मकर संक्रांति पर ध्यान रखें मकर संक्रांति के दिन घर के अंदर भूल करके भी मीट मांस का प्रयोग नहीं करना है। जो व्यक्ति मकर संक्रांति के दिन घर में मीट मांस का प्रयोग करते हैं, बहुत से घर होते हैं, तो उनको सावधान हो जाना चाहिए। इस दिन कभी भी भूल करके भी मीट मांस का प्रयोग नहीं करना चाहिए। और घर में तुलसी का पौधा है, उसके आसपास भी बिल्कुल पवित्रता रखें, घर के अंदर पवित्रता रखें। इन बातों का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। अगर आप इन बातों का ध्यान रखते हैं तो भगवान की कृपा से आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी और हर कार्य में आपको सफलता मिलेगी। तो इन सारी बातों का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। और तीन कार्य जो मैंने बताए हैं मकर संक्रांति वाले दिन, तीन कार्य बिल्कुल नहीं करने चाहिए। जो व्यक्ति इन तीन कार्यों को करता है, अनेक प्रकार की परेशानियां सहनी पड़ती हैं। तो मुझे उम्मीद है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी।